करने वाली हूं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आपको इसी तरीकी की बहुत सारी अमेजिंग स्टैल्स की वीडियो में चैनल पर मिल जाएंगी तो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बैल एकिन को प्रेश कर दीजेगा ताक इस करा है कुछ इस तरीके से और यहां से इस तरीके से कर दोनू पार्ट में यह रबर लगा लेनी है काफी सुन्दर लगेगा अपार्टी विए अगर आपके बाल छोटे पतले भी है तो भी हेर istAy 00 gonecare लंबे भी है और बहुत लंबे हैं लेकिन बहुतत बतले हैं तो आप यह वाला परस आपका बन बन के यहां पर रैडी हो जाएगा आप सोचे हों कि मैंने चस्मा क्यूं लगा है तो मेरे आइज में थोड़ सी प्रब्लम है मुझे चस्मा लगाना पसंद नहीं है तो मैं भूल जाती ही चस्मा लगाना जिसके वसे मेरे आइज में स्वैलिंग आ जाती है सूच जाती है आखे और फिर दर्द होता है फिर में इस वज़े से मैं अपने चस्मा लगाती हूं मैं तो इस तरीके से मैंने रबर्बेंड लगा दिया है उसके बाद आपको simply यहां से टू पार्ट में डिवाइड करना है एक साइड के हेर को और इसको ट्विस्ट करना है ओके त्विस्ट करके थोड़े बहुत यूपिंस की भी जबद पड़ेगी आपको इसमें जैसे यह मैंने त्विस्ट कर लिया आप चाहो तो इसको खीच सकते हो और चाहो तो ऐसे टाइटली भी बना सकते हो अगर आपके बाल बहुत पतले हैं तो थोड़ा-थोड़ा खीच ल त्विस्टिंग करनी है जो दूसरी पोनी के हैर है हमारा कि बहुत सारी अमेजिंग हेर स्टाइल की जो आपके हेर में मतलब हेर स्टाइल करते हैं आपको प्रॉब्लम्स आती है और टाइप हेर स्टाइल से रिलेटेड वीडियो आपको इस चैनल पे अवलेबल मिल जाएंगी तो प्लीज सपोर्ट कीजिए गाईज और जदर जद चैनल को सेर कीजिए तो इस तरीके से बनाके और आपका हेर स्टाइल कंप्लीट हो जाएगा जहां भी लगे कि आपको यूपिंस की जरुत है वहाँ पे आप लगा दीजेगा ताकि आपका रबड बैंट भी ना देखिए और आपका बन लॉंग लास्टिंग रहे तो मैंन कि इस तरीके से तो हमारे दोनों साइड से हाई हो चुके है रबर बैंट और हमारा बंदी बंदके रेडी हो गया विक लोवन हैस्ट्या तो खुछ चीच ये से ये अगर ले निकालने है तो आप किसे निकाल सकते हो तो अज का हैसे लगा आप लोग को जरूर बताएगा कमेंट बखनों है ना इजी जरूर बताएगा बहुत ही आसान खुद से लोगान है तो फिर मिलेंगे नेक्स हेरस्टाइल के साथ तब तक लगना ख्याब रखिए भाई भाई